हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ medu vada की रेसिपी, जो कि पूरे साउथ इंडिया का बहुत पॉपुलर स्ट्रीट फूड है। इसके साथ सर्व करने के लिए हम एक quickchutney भी बनाकर तैयार करेंगे। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ उड़द दाल। ये सफ़ेद वाली उड़द दाल है जिसको मैंने साफ़ करके चार से पाँच घंटे के लिए पानी में भिगोकर छोड़ दिया था। अब ये फूल गई है और बहुत सॉफ्ट हो गई है। इसके हम वड़े बनाएंगे। तो सबसे पहले हमें इसे ग्राइंड करना है। जहाँ तक हो सके बिना पानी के ग्राइंड करना है, क्योंकि ये अच्छी तरह फूली हुई सॉफ्ट दाल है। लेकिन फिर भी अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप एक से दो चम्मच पानी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी थोड़ी करके दो से तीन बार में इसे ग्राइंड कर लिया है। इस ग्राइंड दाल को हम एक बड़े से बर्तन या थाली में निकाल लेंगे, जिससे हमें इसे फेंटने में आसानी हो। तो इस तरह का देखिए स्मूथ दाल हमको चाहिए होगी medu vada बनाने के लिए। तो सारी दाल मैंने ग्राइंड कर ली है। अब हमें इसे फेंटना है। चम्मच से, हाथ से इसे फेंटना शुरू करते हैं। एक डायरेक्शन में चलाते हुए तीन से चार मिनट तक हम इसे लगातार फेंटेंगे। फेंटने के बाद दाल की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ी हुई लगेगी हमें और दाल फ्लफ़ी हो जाएगी। ऐसी दाल से परफेक्ट medu vada बनके तैयार होता है। तो देखिए लगभग तीन से चार मिनट के लिए मैंने इसे फेंट लिया है। आपको दिख रहा होगा इसकी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा लग रही है। चेक करने के लिए एक बहुत ईजी तरीका मैं बता रही हूँ आपको। तो एक बोल में मैंने पानी लिया है, इसमें थोड़ा पोर्शन दाल का डाल के देखेंगे। अगर ये फ्लोट हो रहा है तो दाल हमारी फेंट कर बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पर ये फ्लोट हो रहा है, दाल हमारी बिल्कुल रेडी है। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ का फाइनली चॉप्ड अनियन, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, पंद्रह से बीस curry leaves. Curry leaves South Indian खाने में ज़रूर डाला जाता है और बहुत अमेजिंग फ्लेवर देता है। तो इस करी लीव को हाथ से तोड़ते हुए ऐसे इस तरह से डालेंगे। इसके साथ ही हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, ये इसको कलर और फ्रेशनेस दोनों देगा। एक इंच का अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है, एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच नमक या एज़ पर your test, नमक इसमें हल्का ही रखना है, और दस से पंद्रह काली मिर्च यानी ब्लैक पेपर कॉर्न्स, दो बड़े चम्मच चावल का आटा। इससे medu vada बहुत क्रिस्पी बनके तैयार होते हैं। थोड़ा सा फ्रेश कोकोनट, इसको मैंने छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह मिक्स करना है। आप स्पून से या फिर हाथ से इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह फेंट लेंगे। दाल के साथ सारे फ्लेवर ऐड हो जाएंगे। तो हमारे medu vada का मिक्सचर इस तरह फेंट कर हम तैयार कर लेंगे। और इसके बाद सिर्फ एक चीज़ रह जाती है जो हम बनाने से ठीक पहले डालेंगे। तब तक हम इसके लिए एक चटनी बना लेते हैं, जिससे कि हम गर्मा गर्म medu vada फटाफट सर्व कर सकें। तो चटनी बनाने के लिए मैंने लिया है आधा कप भुना चना, इसे फुटाना भी कहते हैं, और आधा कप भुनी हुई मूंगफली।
आधा इंच का अदरक का टुकड़ा, तीन से चार हरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया और करी लीव्स। इन सारी चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे और हमारी quickchutney तैयार हो जाएगी। थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है हमने और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह स्मूथ ग्राइंड कर लेंगे। हमारी चटनी बनके बिल्कुल रेडी है। इस चटनी को ग्राइंड करते समय मैंने लगभग आधा गिलास पानी भी मिलाया है। तो इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी लेमन ड्रॉप्स, थोड़ी खटाई के लिए। तो दस से बारह लेमन ड्रॉप्स डालनी है हमको, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है। ये चटनी बिल्कुल रेडी है बनने के लिए, लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें एक तड़का भी लगा सकते हैं, इससे इसका फ्लेवर दुगना हो जाता है। तो मैंने थोड़े से रिफाइंड ऑयल में करी लीव्स, राई दाना और लाल मिर्च तड़का तैयार कर लिया है, वो मैं गरम करके इसमें डाल रही हूँ। इससे इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो चटनी हमारी बिल्कुल रेडी है। अब चलिए medu vada बनाना शुरू करते हैं। तो बैटर के पास चलते हैं। एक लास्ट चीज़ हम इसमें और ऐड करेंगे, आधा चम्मच बेकिंग सोडा। इसे डालने से medu vada काफ़ी फूले फूले और फ्लफ़ी बनते हैं। तो रोड साइड जितना भी medu vada बनाते हैं वो इसको ज़रूर डालते हैं, तो आप भी इसे स्किप ना करें। एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप चलिए medu vada बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए थोड़ा सा हाथ में पानी ले लेंगे और एक अच्छी बॉल लेके इस बैटर की, मैं इसे बना रही हूँ चाय की छन्नी पे। तो चाय छानने वाली जो छन्नी होती है उस पे ये बहुत आसानी से बन जाते हैं। तो इस तरह से रख के देखिए मैंने इसको शेप दे दिया है। बीच में एक होल कर देंगे जिससे ये सब तरफ से अच्छी तरह सिक जाए। अब हमें इसे मीडियम हॉट ऑयल में डाल देना है। मीडियम हॉट ऑयल में धीरे धीरे तीन से चार मिनट लगाकर इसे सेकेंगे, जिससे ये बहुत अच्छी तरह और क्रिस्पी बनके तैयार होगा। तो देखिए इसी तरह से फटाफट हमारे medu vada बनके तैयार हो जाते हैं। तो आप भी इसी तरह छन्नी से बनाएं। जैसे ही medu vada कलर गेन करना शुरू करते हैं हम इन्हें फ्लिप कर देंगे और दूसरी तरफ से भी मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लेंगे। तो देखिए कलर आना शुरू हो गया है, अच्छा कलर आया है। इनको फ्लिप कर देंगे और दूसरी तरफ से भी हमें ऐसा ही सुनहरा रंग चाहिए। तो मैंने इसको फ्लिप कर दिया है हल्के से। तो यहाँ पर एक टिप मैं आपको देना चाहूँगी, अगर आपको लगे कि vada का बैटर जो है वो बहुत थिन हो रहा है, यानी कि पतला हो रहा है, तो आप उसमें एक या दो चम्मच सूजी भी मिला सकते हैं। तो देखिए medu vada हमारे बनके बिल्कुल तैयार है, बहुत सुंदर गोल्डन कलर आया है। चलिए इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं और जो हमने चटनी बनाई थी उनके साथ गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। तो आप भी झटपट बनने वाले medu vada को ज़रूर ट्राई करें, आपको और आपके फैमिली में सबको बहुत पसंद आएंगे। तो ये थी हमारी आज की रेसिपी। Thanks for watching.